तो बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे DOE की तरफ से प्रोवाइड किए गए mission mathematics class 8 के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे की वर्कशीट को, जो कि 5/12/2023 डेट के लिए है। इससे पहले कि सभी वर्कशीट और असेसमेंट का सॉल्यूशन दोनों मीडियम में अपलोड है, अगर आपने नहीं किया तो कमेंट में लिंक मिलेगी, कर सकते हो। ठीक है, क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन है, फॉर एनी क्यूबॉइडल, क्यूबिकल और cylindrical shape present in your classroom, observe the shape of its each face and find the number of faces that are identical by placing them on each other. Write down your observations. आपकी कक्षा में मौजूद किसी घनाभाकार, मतलब घनाभ के आकार की हो, या फिर घनाकार यानी घन के आकार की हो, या फिर बेलनाकार बेलन के आकार की हो, आकृति के प्रत्येक फलक के आकार को ध्यान से देखिए और उन्हें एक दूसरे के ऊपर रखकर समान फलकों की संख्या ज्ञात कीजिए, अपने अवलोकन लिखिए। मतलब कि घनाभाकार, घनाकार या फिर बेलनाकार, तीनों में से कोई भी एक आकृति हो, कोई एक एग्जाम्पल आपको देखना है और देखकर टोटल जो समान फलक उसमें है उसकी संख्या आपको बताना है। ठीक है, सॉल्यूशन देखो ध्यान से। सॉल्यूशन तो पहले आप हिंदी में देख लो फिर इंग्लिश में। ठीक है, तो कैसे लिखोगे? हिंदी में लिखो, कक्षा में मौजूद घनाभाकार आकृति में किताब या डस्टर, बहुत सारी वस्तुएं हैं, ज्योमेट्री भी है, आप कुछ भी एक एग्जाम्पल ले सकते हो। ठीक है ना, को हम ध्यान से देखते हैं। अब ये जो आप किताब या फिर डस्टर देख रहे हो किस आकृति में है, घनाभाकार है। ठीक है, तो उसमें आयताकार छः फलक मिलते हैं। कितने होते हैं? छः, जिसमें समान फलकों की संख्या तीन है। यही हमको बताना था, जिसे एक दूसरे के ऊपर रखने पर वे समान मिलते हैं। अब एक बार डायग्राम देखो फिर आपके समझ में आएगा। ठीक है, अब जैसे ये बुक है, ठीक है, तो एक फलक इसका ये है इस साइड का, और एक फलक इस साइड का होगा जो कि दिख नहीं रहा है, सेम ऐसे ही। ठीक है, दो हो गए, एक ये है, तीन, और एक इस साइड का होगा जो कि दिख नहीं रहा है, चार हो गया, एक ऊपर का हो गया पांचवा, और एक जस्ट नीचे होगा इसके, सेम ऐसे ही छठा। छः आयताकार फलक होते हैं। और ध्यान रखो, कह रहा है समान फलक कौन कौन से हैं, देखो इसके जैसा सेम इधर वाला होगा, ठीक है, एक ये हो जाएगा, और इसके जैसा सेम इधर वाला होगा, दूसरा ये हो जाएगा, और ये जो ऊपर का बच रहा है ना, ये, ये टोटल देखो, ये, ये जो ऊपर का बच रहा है इसके जैसा सेम, ये ऊपर वाले फलक के जैसा सेम इसके जस्ट नीचे वाला होगा जो कि दिख नहीं रहा, ढका है। ठीक है, तो टोटल तीन फलक इसके समान होते हैं, जिनको एक दूसरे के ऊपर आप रखोगे तो क्या हो जाएंगे, ये एक दूसरे को ढक लेंगे, क्योंकि सेम आकृति होगी इनकी। ठीक है, ये आपको समझना है। अब आ जाओ आगे।
तो ऐसे ही आपको हिंदी में लिख देना है, ठीक है। इंग्लिश वाले लिखेंगे we carefully look at the book और duster in the cuboidal shape present in the classroom, then there are 6 rectangular faces in it, in which the number of equal faces are 3। मैंने समझाया 3 कैसे आया, which are obtained, उसके बाद में यहाँ लिखना है equal when placed on each other, ठीक है। आपको ऐसे ही लिखना है, क्लियर है। चाहो तो आप डायग्राम भी बना सकते हो। तो ये इंग्लिश में आंसर हो जाएगा और ये हिंदी में। इसी के साथ ही वर्कशीट कंप्लीट। कहीं पर कोई डाउट है कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.